पुस्तक dainikprernapustak, दिन एक सौ इक्यानवे। विचार। आपके भीतर हर उस प्रश्न के सटीक जवाब हैं जिन्हें जानने की आपको ज़रूरत है। इसीलिए यह महत्वपूर्ण है कि आप जवाब खुद खोजें। आपको खुद पर और अपने असल स्वरूप पर भरोसा करना चाहिए। The secret रहस्य पुस्तक और फिल्म आपके भीतर की शक्ति को समझने में आपकी मदद करती है। वे आपको उस शक्ति के बारे में जागरूक बनाती है ताकि आप उसका इस्तेमाल कर सकें। प्रश्न पूछें और फिर सजगता के साथ जागरूक बने रहें, क्योंकि जवाब आपके पास किसी भी पल आ जाएगा। दिन एक सौ बानवे। विचार। आपको तीन बुद्धिमान बंदर याद हैं? बुरा मत देखो, बुरा मत सुनो, बुरा मत बोलो। इसका मतलब है नकारात्मक को मत देखो, नकारात्मक बातें मत सुनो और नकारात्मक बातें मत बोलो। वे तीन बंदर निश्चित रूप से समझदार थे। दिन एक सौ तिरानवे। विचार। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। गहरी भावना से जुड़ने पर यह शब्द आपके जीवन को इतना बेहतर बना दे सकते हैं जितनी कि आप कल्पना भी नहीं कर सकते। लेकिन इसके लिए आपको अपने हृदय में कृतज्ञता की भावना से इन शब्दों को समाहित करना होगा। जब कोई बिना किसी भावना के धन्यवाद कहता है तो आप कैसा महसूस करते हैं? आप कुछ भी महसूस नहीं करते और आप जानते हैं कि जब कोई तहे दिल से धन्यवाद कहता है तो आप कैसा महसूस करते हैं। दोनों ही प्रकरणों में शब्द समान रहते हैं, लेकिन जब कृतज्ञता की भावना जुड़ जाती है तो आपको महसूस होता है कि उस ऊर्जा का प्रभाव आप तक तत्काल पहुँच रहा है। जब आप धन्यवाद शब्द में भावना भर देते हैं तो आप शब्दों को पंख लगा रहे हैं। दिन एक सौ चौरानवे। विचार। अगर आप प्रेम की तलाश में हैं तो आदर्श व्यक्ति, चाहे वह जो भी हो, के साथ पूर्ण आनंद पाने की सर्वश्रेष्ठ संभावना तब होती है जब आप सृष्टि के सामने समर्पण कर देते हैं।
सृष्टि को मौका दें कि वह आपके जीवन के प्रेम को आपकी ओर लाए और आपको उसकी ओर ले जाए। इसका मतलब है कि आपको रास्ते से हटना होगा और उन संभावनाओं के प्रति ग्रहणशील बनना होगा जो सृष्टि आपके सामने पेश करती है। हमारे संकुचित दृष्टिकोण से हम हर चीज़ नहीं देख सकते, लेकिन अपने समग्र दृष्टिकोण से सृष्टि आदर्श जोड़ी बनाना जानती है। दिन एक सौ पंचानवे। विचार। शब्दों में दयालुता से विश्वास उत्पन्न होता है। सोच में दयालुता से गहराई उत्पन्न होती है। दान में दयालुता से प्रेम उत्पन्न होता है। दिन एक सौ संतानवे। विचार। क्या आपने भी इस विचार को पकड़ रखा है? मेरे पास दान देने के लिए पैसा नहीं है, लेकिन जब मेरे पास पैसा होगा तब मैं दान दूँगा। अगर ऐसी बात है तो आपके पास कभी पैसा नहीं होगा। किसी चीज़ को आकर्षित करने का सबसे तेज तरीका इसे किसी दूसरे को देना है। इसीलिए अगर आप पैसे को आकर्षित करना चाहते हैं तो इसे दान में दें। आप दस या पाँच या एक या कितने भी रुपए दे सकते हैं। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कितनी राशि देते हैं। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कितना और कहाँ दिया, बस दे दें। दिन एक सौ अंठानवे। विचार। आप कृतज्ञता का जितना ज़्यादा अभ्यास करते हैं, अपने दिल में उसे उतनी ही गहराई से अनुभव करेंगे और भावना की गहराई ही असली कुंजी है। आप इसे जितनी ज़्यादा गहराई और सच्चाई से महसूस करते हैं, आप हर क्षेत्र में अपनी ओर उतनी ही ज़्यादा खुशी ले आएँगे। जब आप हर दिन हर अवसर पर कृतज्ञता का अभ्यास करते हैं, तब देखें कि आपके जीवन में क्या होता है। दिन एक सौ निन्यानवे। विचार। जब भी आप खुद के लिए कोई चीज़ मांगें तो संसार के लिए भी मांगने की कोशिश करें। अपने लिए अच्छी चीज़ें, संसार के लिए अच्छी चीज़ें, अपने लिए समृद्धि, संसार के लिए समृद्धि, अपने लिए सेहत, संसार के लिए सेहत, अपने लिए आनंद, संसार के लिए आनंद, अपने लिए प्रेम और सद्भाव, संसार के प्रत्येक व्यक्ति के लिए प्रेम और सद्भाव। यह एक छोटी सी चीज़ जिसके कमाल के परिणाम होते हैं।